Dear viewers, welcome to StoriesSnatcher. आज का हमारा टॉपिक है my financial career by Stephen Leacock in Hindi. बहुत ही funny short story है। author बताते हैं कि जिस जगह मैं काम करता था वहाँ पर मेरी सैलरी बढ़ के फिफ्टी डॉलर्स हो चुकी थी। तो मैंने सोचा कि सबसे सेफ़ जगह बैंक होगी पैसा जमा करवाने के लिए। तो मैं बैंक गया और वहाँ काफ़ी भीड़ थी, तो मैं एक क्लर्क के पास गया। अब मैं काफ़ी नर्वस था और क्लर्क के पास जाने के बाद मैंने उनसे कहा कि मुझे मैनेजर से बात करनी है, क्योंकि मुझे थोड़ी सी आइडिया था कि मैनेजर से बात करनी होती है अकाउंट खुलवाने के लिए। तो उसने कहा ठीक है, मैं बुला देता हूँ। मैंने उनसे, उस क्लर्क से कह दिया था कि मुझे अकेले में बात करनी है। पता नहीं मैंने अकेले में क्यों कह दिया। अब बोला ठीक है, मैं बुला देता हूँ, और उसने मैनेजर को बुला दिया। मैनेजर आया और मैंने उनसे फिर कह दिया कि मुझे आपसे अकेले में बात करनी है। मुझे फिर पता नहीं मैंने अकेले में क्यों कह दिया, बट मैंने कह दिया। और वो मुझे अपने प्राइवेट रूम में ले गया। मैं काफ़ी डर गया था कि अब क्या करूँ। तो मैनेजर पूछा कि आप पिंकरटॉन्स डिटेक्टिव है? तो मैंने कहा कि नहीं, मैं कोई डिटेक्टिव नहीं हूँ। तो मैनेजर थोड़ा परेशान हो गया और फिर उसने सोचा कि मैं बहुत अमीर हूँ और हो सकता है मैं बैरन रॉथस्चाइल्ड का बेटा हूँ। उसने मुझसे पूछा, मैंने कहा कि नहीं, मैं बैरन रॉथस्चाइल्ड का बेटा नहीं हूँ, क्योंकि वो उस समय का बहुत ही अमीर इंसान था। तो उसने सोचा अरे तो हो सकता है कि मैं मिलीनियर होऊंगा। तो मैंने कहा नहीं, मुझे अपने पैसे जमा करवाने हैं फिफ्टी सिक्स डॉलर्स, क्योंकि उस समय मेरे पॉकेट में फिफ्टी सिक्स डॉलर्स थे। तो उन्होंने कहा ठीक है। अपना वो थोड़ा सा गुस्सा टाइप के हुए और अपने बैंक क्लर्क को उसी को बुला के कहा कि इनका बैंक खुल में खाता खुलवाना है, आप जाके खुलवा दीजिए। उसने मैनेजर ने कहा। तो बोला ठीक है। फिफ्टी सिक्स डॉलर्स कह के आ, मैंने उन्हें दे दिया। मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे सिक्स डॉलर्स तो चाहिए आ, कुछ डेली यूजेस के लिए। अब मैं उसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था और मैंने उनसे मांग लिया कि मुझे कुछ पैसे निकलवाने हैं। तो उसने अच्छा ठीक है चेक दे दिया और चेक में लिखने में कुछ लोग मुझे हेल्प कर रहे थे। तो मैंने फिर से सिक्स डॉलर्स की जगह फिफ्टी सिक्स डॉलर्स लिख दिया और उस क्लर्क को दे दिया। अब वो क्लर्क देख के हैरान हो गया कि आपको सब पैसे निकलवाने हैं। तो मैंने ऐसे अपना गलती नहीं दिखाई और कहा हाँ मुझे सब पैसे निकलवाने हैं। तो वो बोला ठीक है, निकाल दे रहा हूँ। लेकिन वो थोड़ा शॉक हुआ और मुझे रियलाइज़ हो रहा था कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है, पर मैंने वो अपनी गलती नहीं दिखाई। और फिर सब बैंक के क्लर्क सब मुझे देखने लगे घूर घूर के और फिर एक ने तैयारी करने लगी पैसे निकालने के लिए। उसने पूछा कि आप पैसे अपने कैसे लेना चाहेंगे? तो मुझे पहले समझ नहीं आया। फिर उसने पूछा कि आप अपने पैसे किस तरह से लेने चाहेंगे? तो मैंने कहा नोट में। तो वो फिफ्टी डॉलर्स मुझे नोट में दे दिया और बोले बाकी के सिक्स डॉलर्स? तो मैंने बोला हाँ वो भी नोट में दे दीजिए। और मैंने जल्दी से सिक्स डॉलर्स लेके वहाँ से मैं इतना ज़ोर का भागा ना घर की तरफ। और उसके बाद से मैंने कभी बैंक में पैसा नहीं जमा करवाए। मैं हमेशा अपने पॉकेट में रखता हूँ नोट्स और कॉइन्स अपने सॉक्स में।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।